हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बिहार SSC CGL के लिए प्लेटफॉर्म बुक वॉल्यूम फोर से Test Series-6 देखेंगे। तो दोस्तों अगर आपके बिहार SSC CGL का एग्जाम है तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, इसलिए दोस्तों वीडियो क्लास तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर रेगुलर पचहत्तर क्वेश्चन जीके जीएस का Test Series शुरू कर दिया गया है। अगर आप लोग डेली Test Series देने के लिए चाहते हैं तो इस चैनल से जरूर जुड़ जाइए और डेली Test Series दीजिए, जिससे दोस्तों आप लोगों को काफ़ी फायदा होगा। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन चोल राजवंश का संस्थापक था। तो दोस्तों विजय आलय जो है चोल राजवंश का संस्थापक था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि गंधार के द्विभाषी शैल शिलालेख किन दो भाषाओं में लिखे गए हैं। तो गंधार के द्विभाषी शैल शिलालेख जो है ग्रीक और अरमाइक दो भाषाओं में लिखे गए हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अशोक के शिलालेख की खोज सर्वप्रथम किसने की थी। तो दोस्तों अशोक के शिलालेख की खोज सर्वप्रथम 1750 में पादरेटी पैन फैनथेलर ने की थी। ठीक है, अशोक के अभिलेख पढ़ने में सबसे पहले सफलता किसको मिला? तो दोस्तों अशोक के अभिलेख पढ़ने में सबसे पहली सफलता जो है 1837 में जेम्स प्रिंसेप को मिला। ठीक है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि हड़प्पा कालीन स्थल रंगपुर भारत के किस वर्तमान राज्य में स्थित है? तो दोस्तों हड़प्पा कालीन स्थल रंगपुर भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन 1861 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक बने और उन्हें प्रायः भारतीय पुरातत्व के जनक के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों अलेक्जेंडर कनिंघम 1861 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक बने और प्रायः उन, उन्हें प्रायः भारतीय पुरातत्व के जनक के रूप में जाना जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि मूल भारतीय संविधान को हस्तालिखित किसने किया था? तो दोस्तों मूल भारतीय संविधान को हस्तालिखित प्रेम बिहारी नारायण राज रायजादा ने किया। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि 4 जून 1756 को बंगाल के नवाब की सेना ने कासिम बाजार की कोठी पर आक्रमण किया, इस समय बंगाल का नवाब कौन था? तो दोस्तों 4 जून 1756 को बंगाल के नवाब की सेना ने कासिम बाजार की कोठी पर आक्रमण किया, इस समय बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट किस वायसराय के कार्यकाल में पारित हुआ था? तो दोस्तों प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट जो है लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल के समय पारित हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, लॉर्ड कर्जन, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि बाल गंगाधर तिलक द्वारा संपादित कौन सा समाचार पत्र ब्रिटिश शासन के सबसे कटु आलोचकों में से एक था? तो दोस्तों बाल गंगाधर तिलक द्वारा संपादित केसरी समाचार पत्र था जो ब्रिटिश शासन के सबसे कटु आलोचकों में से एक था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों एक पॉइंट यहाँ पर और ध्यान रखिएगा कि वेलेंटाइन सिरोल ने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा था, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि सर्वोच्च भारतीय नागरिक पुरस्कार भारत रत्न निम्नलिखित में से किस वर्ष में आरंभ किया गया था? तो दोस्तों सर्वोच्च भारतीय नागरिक पुरस्कार भारत रत्न जो है उन्नीस सौ चौवन में आरंभ किया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि सबसे पहले भारत रत्न किसको दिया गया था? तो दोस्तों सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न जो है चक्रवर्ती राजगोपालचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सी वी रमन को दिया गया था, ठीक है। अब दोस्तों एक पॉइंट और यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि भारत रत्न जो है सर्वप्रथम किस व्यक्ति को दिया गया था? तो भारत रत्न सर्वप्रथम जो है सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दिया गया था, ठीक है। सचिन तेंदुलकर एक मात्र ऐसे खिलाड़ी है जिनको भारत रत्न दिया गया है, तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि वर्ष 1930 में सी राजागोपालचारी ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर नमक कानून तोड़ा था? तो दोस्तों वर्ष 1930 में सी राजागोपालचारी ने वेदारण्यम वेदारण्यम स्थान पर नमक कानून तोड़ा था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि जब दोनों जनक रुधिर वर्ग ए बी के हो तो उनके बच्चों में हो सकता है, तो कौन से रुधिर हो सकता है? तो दोस्तों जब दोनों जनक रुधिर वर्ग ए बी के हो तो उनके बच्चों में ए बी तथा ए बी रुधिर वर्ग के हो सकता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि नीचे लिखे गए कवकों में से कौन सा खाने के लिए उपयुक्त है? तो दोस्तों मोरकेला अस्क्यूलेंटा कवक जो है खाने के लिए उपयुक्त है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि कैडमियम प्रदूषण का संबंध किस बीमारी से है? तो दोस्तों कैडमियम प्रदूषण का संबंध जो है इटाई इटाई बीमारी से है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं रक्ताल्पा किसके कारण होता है? तो दोस्तों रक्ताल्पा जो है विटामिन बी बारह के कमी के कारण होता है। मिनी माता रोग जो है मिनी माता रोग जो है मरकरी के प्रदूषण के कारण होता है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि डिफ्लोगिस्टिकेटेड वायु नमक शब्द को क्या कहा जाता है? तो डिफ्लोगिस्टिकेटेड वायु नमक शब्द को ऑक्सीजन कहा जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया है कि द्रव विलायक की निश्चित मात्रा में घुल सकने वाले ठोस विलेय की अधिकतम मात्रा निर्भर नहीं करती है, यानी किस पर निर्भर नहीं करती है? तो दाब पर निर्भर नहीं करती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया कि कोहिमा का युद्ध 1944 में किसके बीच लड़ी गई थी? तो दोस्तों कोहिमा का युद्ध जो है 1944 में किसके बीच लड़ी गई थी? तो जापानी शाही सेना और भारतीय ब्रिटिश सेना के बीच लड़ी गई थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि मोहनजोदड़ो में मिले महास्नानगर को किसकी परत चढ़ाकर जलरोधी बनाया गया था? तो दोस्तों मोहनजोदड़ो में मिले महास्नानगर को बिटुमेन की परत चढ़ाकर जलरोधी बनाया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत बांग्लादेश भूमि सीमा समझौते के संशोधित संस्करण को दोनों देशों द्वारा भारतीय संविधान के किस संशोधन के तहत अंगीकृत किया गया था? तो दोस्तों भारत बांग्लादेश भूमि सीमा समझौते के संशोधन संस्करण को दोनों देशों भारतीय संविधान के सौवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2015 के तहत अंगीकृत किया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में यह उल्लिखित है कि देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी संघ की राजभाषा होगी? तो दोस्तों भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ, सॉरी, अनुच्छेद 343 के एक में यह उल्लेखित है कि देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी संघ की राजभाषा होगी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन एक पंचायतों से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों कौन सा एक जो है पंचायतों से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कि संविधान चौहत्तरवां संशोधन अधिनियम जो है पंचायतों से संबंधित नहीं है। तो दोस्तों संविधान जो है चौहत्तरवां संशोधन अधिनियम जो है नगर पालिकाओं से संबंधित है, ठीक है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है पंचायतों से संबंधित है, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों कौन सा कार्य जो है स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? तो लोक व्यवस्था का अनु अनुरक्षण जो है स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए निम्न में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन ए जो है मूल कर्तव्य से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि मूल कर्तव्य जो है भारतीय संविधान के किस भाग में वर्णित किया गया है। तो भारतीय संविधान के भाग फोर के क में मूल कर्तव्य का वर्णन किया गया है, ठीक है। और दोस्तों वर्तमान में कितने मूल कर्तव्य है? तो वर्तमान में ग्यारह मूल कर्तव्य है और रूस देश के संविधान से लिया गया है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सहकारी समितियों के संवर्धन से संबंधित है? तो दोस्तों भारतीय संविधान के तैंतालीस बी अनुच्छेद जो है सहकारी समितियों के संवर्धन से संवर्धन से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या सबसे अधिक है? तो दोस्तों किस राज्य में जो है विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या सबसे अधिक है? तो उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा की संख्या कितनी है, तो चार सौ तीन है। और उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की संख्या की बात करें तो दोस्तों सौ है, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यसभा में सीटों के आवंटन से संबंधित है? तो कौन सा अनुसूची जो है राज्यसभा में सीटों के आवंटन से संबंधित है? तो चौथी अनुसूची जो है राज्यसभा के सीटों के आवंटन से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं छठी अनुसूची। तो दोस्तों छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है, ठीक है। पांचवी अनुसूची में अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन तथा नियंत्रण से संबंधित है। आठवीं अनुसूची में दोस्तों संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंतरापृष्ठ पर प्राप्ति नहीं किया जा सकता है? तो दोस्तों गैस गैस अंतरापृष्ठ पर प्राप्ति नहीं किया जा सकता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों ए ऑप्शन में दिया गया है कि कुछ प्रतिरोधी साबुन में मिलाए जाते हैं, तो ये सही है, मिलाए जा सकते हैं तो सही है, ठीक है। बी ऑप्शन में दिया गया कि कुछ विसंक्रामियों के तनु विलयन प्रतिरोधी के समान उपयोग किए जा सकते हैं, ये भी ऑप्शन सही है। सी ऑप्शन में दिया गया कि विसंक्रामी प्रति सूक्ष्म जैविक औषधि होती है, ये भी सही है, ठीक है। प्रतिरोधी औषधि खाई जा सकती है, ये दोस्तों गलत है, प्रतिरोधी औषधि खाई नहीं जा सकती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि किसी पदार्थ के समावयवकों को क्या कहते हैं? तो दोस्तों किसी पदार्थ के समावयवकों को क्या होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो अणुसूत्र समान होता है, ठीक है। तो किसी पदार्थ के समावयवकों के अणुसूत्र समान होते हैं, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो दोस्तों कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो ऑप्शन इसका जो हो जाएगा सही बी जो है कथन सत्य नहीं है, ठीक है। प्राकृतिक रबड़ के प्रत्येक द्विबंधन पर ट्रांस विन्यास होता है, ये गलत है, ठीक है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्न में से किसका प्रशांतक रूप में उपयोग किया जाता है? तो किसका जो है प्रशांतक रूप में उपयोग किया जाता है? तो इक्वेनिल को प्रशांतक के रूप में उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया कि वर्ष 1960 में भारत और पाकिस्तान के बीच किस जल संधि पर हस्ताक्षर किए गए? तो दोस्तों वर्ष 1960 में भारत और पाकिस्तान के बीच सिंधु जल संधि पर हस्ताक्षर किए गए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि सिंधु जल संधि पर जो है किसने हस्ताक्षर किया था। तो सिंधु जल संधि पर कराची में भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के राष्ट्रपति आयुब खान ने हस्ताक्षर किया था, ठीक है। सिंधु जल संधि में विश्व बैंक ने मध्यस्थता किया था, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2022 चुना गया है? तो दोस्तों गो गोबलिन मोड जो है ऑक्सफोर्ड ऑफ द ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2022 चुना गया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, गोबलिन मोड, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है वर्ष उन्नीस सौ चौवन में शुरू किया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि साहित्य अकादमी पुरस्कार किन किन भाषाओं के लिए दिया जाता है। तो दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में सूचीबद्ध 22 भाषाओं तथा दो अन्य भाषाएं राजस्थानी और अंग्रेजी भाषाओं में रचित साहित्य के लिए दिया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से किसे वरिष्ठ अर्थशास्त्र के जनक के रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों किसे जो है वरिष्ठ अर्थशास्त्र के जनक के रूप में जाना जाता है? तो अल्फ्रेड मार्शल को जाना जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि खाली स्थान टैक्स उन लेन देन पर लगाया जाता है जिनमें नकारात्मक बाध्यता शामिल होती है, जैसे प्रदूषण। तो दोस्तों पिगो पिगोवियन जो है पिगोवियन टैक्स उन लेन देन पर लगाया जाता है जिनमें नकारात्मक बाध्यता शामिल होता है, जैसे प्रदूषण, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि किस किसी देश के डीजीपी सॉरी किसी देश के जीडीपी उस देश में खाली स्थान माल और सेवाओं के उत्पादन के माध्यम से जोड़े गए मूल्य का मानक माप है। तो दोस्तों किसी देश की जीडीपी उस देश में प्रत्येक एकांतर वर्ष में माल और सेवाओं के उत्पादन के माध्यम से जोड़े गए मूल्य का मानक माप है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि राजकोषीय नीति किस किसी देश के सरकार को खाली स्थान प्रवाह को नियंत्रित करने में मदद करती है। तो दोस्तों राजकोषीय नीति किसी देश की सरकारी को सरकार को राजकोषीय नीति किसी देश के सरकार को कर राजस्व प्रवाह को नियंत्रण सॉरी नियंत्रित करने में मदद करता है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि भारतीय भारतीयों के लिए स्वास्थ्य और फिट जीवन शैली का मार्ग प्रशस्त करने के लिए फिटनेस गतिविधियों और खेलों को अपने दैनिक जीवन में शामिल करने के उद्देश्य से भारतीयों को प्रोत्साहित करने के लिए फिट इंडिया अभियान कब शुरू किया गया था? तो दोस्तों फिट इंडिया अभियान कब शुरू किया गया था? अगस्त 2019 को शुरू किया गया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि प्रथम प्रधानमंत्री पंडित नेहरू ने कब नागौर यानी राजस्थान में पहला ग्राम पंचायत का उद्घाटन किए थे? तो दोस्तों प्रथम प्रधानमंत्री जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर यानी राजस्थान में पहला ग्राम पंचायत का उद्घाटन किया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि ग्राम पंचायत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में गठन किया गया है? तो दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायत के गठन संबंधित प्रावधानों को उल्लेख किया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य झारखंड राज्य की जनजातियों से संबंधित है? तो दोस्तों कौन सा लोक नृत्य जो है झारखंड राज्य के जनजातियों से संबंधित है? तो दोस्तों मुंडारी नृत्य जो है झारखंड राज्य के जनजातियों से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मुंडारी नृत्य। अब दोस्तों बात कर लेते हैं झारखंड के मुख्य लोक नृत्य कौन कौन से हैं। तो दोस्तों झारखंड के मुख्य लोक नृत्य जो है सोहराई, कर्मा, मंडा, दसाई, सहरुल, जतरा, नागे नाच, ये आदि सभी दोस्तों झारखंड के मुख्य लोक नृत्य है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो दोस्तों प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकर रोग होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगर दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मरास्मस रोग किसके कमी के कारण होता है, तो दोस्तों मरास्मस रोग भी प्रोटीन की कमी के कारण होता है, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया कि एक धनावेशित वस्तु और ऋणावेशित वस्तु को समीप लाने पर उनके बीच लगेगा, उनके बीच कौन सा बल लगेगा? तो दोस्तों एक धनावेशित वस्तु और एक ऋणावेशित वस्तु को समीप लाने पर उनके बीच आकर्षण बल लगेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से प्राणी समुद्रों में पाए जाते हैं? तो दोस्तों कौन से प्राणी जो है समुद्रों में पाए जाते हैं? तो इकाइनोडर्मेटा जो है प्राणी समुद्रों में पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि श्लेष्मा झिल्ली की सूजन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों श्लेष्मा झिल्ली के सूजन को ब्रोंकाइटिस कहा जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि शरीर के किन भागों में रक्त का प्रवाह तेजी से होता है? तो दोस्तों शरीर के किन भागों में रक्त का प्रवाह तेजी से होता है? तो महाधमनी में जो रक्त का प्रवाह तेजी से होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि धमनी में जो है शुद्ध रक्त का प्रवाह होता है और जबकि शिरा में अशुद्ध रक्त का प्रवाह होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया पूछा गया कि हिंद महासागर विश्व का कौन सा महासागर है, यानी कैमा महासागर, ठीक है। तो हिंद महासागर विश्व का तीसरा बड़ा महासागर है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, तीसरा सबसे बड़ा महासागर हिंद महासागर है। अगला प्रश्न पूछा गया कि बांग्लादेश किस वर्ष तक पाकिस्तान का हिस्सा रहा था? तो दोस्तों बांग्लादेश वर्ष 1971 तक पाकिस्तान का हिस्सा रहा था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा वह पर्वत शिखर है जो भारतीय राज्य नागालैंड और म्यांमार के संगाइंग श्रेणी की पहाड़ी सीमा पर आसपास की चोटियों से ऊपर दिखाई देता है? तो दोस्तों माउंट सारामती, माउंट सारामती जो है वह पर्वत शिखर है जो भारतीय राज्य नागालैंड और म्यांमार के संगाइंग श्रेणी की पहाड़ी सीमा पर आसपास की चोटियों से ऊपर दिखाई देता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि मिट्टी के सबसे निचले परत को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों मिट्टी के सबसे निचले परत को तल शैली कहा जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि मृदा के सबसे नीचे यानी मिट्टी के सबसे निचले परत को तल शैली और इसका दूसरा नाम होता है सी संस्तर भी कहा जाता है, ठीक है। तो दोनों याद रखिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि बारालाचा दर्रे के दोनों किनारों पर से निकलने वाली दो जलधाराएं चंद्रा और भागा निम्न में से कौन सी नदी बनाती है, ठीक है। तो बाला सॉरी बारालाचा दर्रे के दोनों किनारों पर से निकलने वाली दो जलधाराएं चंद्रा और भागा जो है चिनाब नदी बनाती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि चंद्रा और भागा नदियां का संगम कौन से स्थल पर होती है? तो दोस्तों चंद्रा और भागा नदियों का संगम स्थल जो है तांडी है, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि पक्के बाघ अभयारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों पक्के बाघ अभयारण्य जो है अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि 2011 जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या घनत्व भारत में सबसे कम है? तो दोस्तों जनगणना 2011 के अनुसार अरुणाचल प्रदेश राज्य में जनसंख्या घनत्व भारत में सबसे कम है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य में जनसंख्या घनत्व भारत में सबसे अधिक है? तो दोस्तों सबसे अधिक बिहार राज्य का है, ठीक है। अगर दोस्तों केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो दोस्तों केंद्र शासित सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश जो है दिल्ली है और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित निम्नलिखित शख्सियतों में से किसे भारत में पिछड़े वर्गों और जातियों के प्रवक्ता के रूप में वर्णित किया जाता है? तो दोस्तों डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को भारत में पिछड़े वर्गों और जातियों के प्रवक्ता के रूप में वर्णित किया जा सकता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया है कि अंचत शरत कमल एक भारतीय पेशेवर है, यानी किस खेल की खिलाड़ी है, ठीक है। तो अंचत शरत कमल एक भारतीय पेशेवर एक भारतीय पेशेवर टेबल टेनिस खिलाड़ी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि वर्ष 2022 में अंचत शरत कमल को कौन से पुरस्कार दिया गया है? तो दोस्तों वर्ष 2022 में अंचत शरत कमल को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से दूसरा उच्च भारतीय नागरिक सम्मान कौन सा है? तो दोस्तों दूसरा भारतीय उच्च नागरिक सम्मान जो है पद्म भूषण है, ठीक है। तो इसका right answer option option D हो जाएगा, पद्म विभूषण, ठीक है। पद्म विभूषण जो है दूसरा उच्च भारतीय नागरिक सम्मान है और पहला जो है भारत रत्न है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया कि प्रोटीन की कमी से हो सकती है। तो दोस्तों प्रोटीन की कमी से पेचिश हो सकती है, त्वचा रोग हो सकता है, बालों का रंग उड़ सकता है, उपरोक्त सभी हो सकता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत नहीं है? तो दोस्तों कौन सा ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत नहीं है? तो पवन चक्की ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसमें परमाणुओं की संख्या अधिकतम होती है? तो दोस्तों किसमें परमाणुओं की संख्या अधिकतम होगी? तो C H four C H four के अठारह जी यानी अठारह ग्राम में सर्वाधिक परमाणु की संख्या होगी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि विटामिन जो स्टेरॉयड है, तो कौन सा विटामिन जो है स्टेरॉयड है? तो विटामिन डी जो है स्टेरॉयड है, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन पूछा गया कि साइटोप्लाज्मा एक जेली जैसा द्रव होता है जो खाली स्थान में मौजूद होता है, यानी किस में मौजूद होता है? तो दोस्तों साइटोप्लाज्मा एक जेली जैसा द्रव होता है और यह दोस्तों केंद्रक और कोशिका भित्ति के बीच मौजूद होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया कि दक्षिण अमेरिकी देश पराग्वे की राजधानी कहाँ है? तो दोस्तों दक्षिण अमेरिकी देश पराग्वे की राजधानी असुनसियन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से पारिस्थितिक तंत्र का किसे कृत्रिम के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो दोस्तों पारिस्थितिक तंत्र का जो है कृत्रिम रूप कृत्रिम के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है, यानी गार्डन को किया जा सकता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि पारिस्थितिक तंत्र दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से हैं? तो प्राकृतिक और कृत्रिम। प्राकृतिक में आ गया वन, मरुस्थल, तालाब, टुंड्रा आदि, ये सब दोस्तों प्राकृतिक तंत्र में आ गया। और कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र में आ गया बगीचा, फसल, पार्क, गार्डन, ये सभी दोस्तों कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र में आ गया, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि क्वेश्चन पूछा गया कि भारत में किस निर्जन द्वीप में एक पक्षी अभ्यारण्य स्थित है? तो दोस्तों भारत में पीटी द्वीप में एक पक्षी अभ्यारण्य स्थित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति कमला हैरिस का मूल परिवार भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति कमला हैरिस का मूल परिवार भारत के तमिलनाडु राज्य से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों दोस्तों डीआरडीओ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो समीर वी कामत को नियुक्त किया गया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि एस सोमनाथ को इसरो का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि सुधी रमन कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों सुधी रमन कप जो है बैडमिंटन खेल से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन every vote count the story of India's election पुस्तक के लेखक है? तो दोस्तों कौन जो है every vote count the story of India's election पुस्तक के लेखक है? तो नवीन चावला, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना का ध्येय क्या था? तो दोस्तों प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना का जो उद्देश्य था, तो क्या उद्देश्य था कि ग्रामीण आवश्यकताओं की पूर्ति करना, जैसे कि प्राथमिक शिक्षा, स्वास्थ्य रक्षण, पेयजल, आवास, ग्रामीण सड़कें, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
और दोस्तों इसका शुरुआत कब किया गया था? तो शुरुआत इसका 2000 ईस्वी में किया गया था, ठीक है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों कौन सा कथन सही है? तो इसका पहला दिया गया है, इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 243 डी यानी थ्री में किया गया है। दूसरा दिया गया आरक्षण अनुच्छेद 334 में विनिर्दिष्ट अवधि के समाप्ति पर प्रभावी नहीं है, ठीक है। तो इसका दोस्तों दो गलत है, ठीक है, दो गलत है और एक सही है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, केवल वन। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 जो है एंजेला मार्केल को सम्मानित किया गया है, ठीक है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछा गया कि एक तत्व की परमाणु संख्या तेरह है तो इस तत्व में कितने सेल होते हैं? तो दोस्तों एक तत्व में परमाणु संख्या तेरह है तो तत्व में कितने सेल हैं, सेल की संख्या निकालना है, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे दोस्तों? तो परमाणु संख्या तेरह है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सबसे पहले लिख लेंगे, ठीक है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है दो आठ दो आठ तीन, ठीक है। तो बाहरी कक्षा में जितना इलेक्ट्रॉन होगा वही हो जाएगा सेल की संख्या। तो बाहरी कितना तीन है, तीन है तो तीन इसका सेल की संख्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि यदि तापमान बढ़ता है तो ध्वनि की गति क्या होगी? तो दोस्तों यदि तापमान बढ़ता है तो ध्वनि की गति भी बढ़ती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि एक वस्तु 6 सेकंड में 18 मीटर और पुनः 4 सेकंड में 18 मीटर की यात्रा करती है तो वस्तु की औसत गति क्या होगी? तो दोस्तों वस्तु की औसत गति निकालना है तो औसत गति बराबर होता है कुल दूरी बटा कुल समय। तो कुल दूरी कितना मालूम है? तो छः सेकंड में 18 मीटर और चार सेकंड में 18 मीटर, तो 18 और 18 कितना हो गया, 36 हो गया, ठीक है। और कुल दूरी हो गया बटा कुल समय, तो समय कितना छः सेकंड और चार सेकंड, तो 10 सेकंड, इसको भाग देंगे तो थ्री पॉइंट छः मीटर पर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि यदि किसी वस्तु पर लागू एक स्थिर बल, बल की दिशा में वस्तु द्वारा स्थानांतरित बल और दूरी के परिणाम परिमाण के रूप में दर्शाया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों यदि किसी वस्तु पर लागू एक स्थिर बल, बल की दिशा में वस्तु द्वारा स्थानांतरित बल और दूरी के परिमाण के रूप में दर्शाया जाता है तो इसे किया गया कार्य कहा जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि खाली स्थान में कार्बोनिक ग्रुप नहीं होता है, यानी किसमें कार्बोनिक ग्रुप नहीं होता है? तो दोस्तों एथेनॉल में कार्बोनिक ग्रुप नहीं होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए सेट के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।